Welcome back to my channel Indian food Ayodhya. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ भुट्टे की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जब भी आपका popcorn खाने का मन हो, आप अपने घर पे तुरंत बना सकते हैं। तो ये देखिए, तो ये घर के भुट्टे हैं, खेत में लगे हुए थे। ये देख सकते हैं आप, ये अच्छी क्वालिटी के नहीं हैं, फिर भी मैं आप सभी को इससे भी अच्छा popcorn बनाना दिखा रही हूँ। आप इस तरीके से अपने घर पे popcorn बना सकते हैं। तो जब भी आप चाय के साथ कुछ खाने का मन हो आपका, हल्की फुल्की भूख में, तो तुरंत आप इसे बनाकर अपने घर पे खा सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए, सारा दाना मैंने निकाल लिया है, इसे साफ़ कर लेंगे। तो मैंने साफ़ कर लिया है। अब कुकर में हमने तेल गरम कर लिया है। तो तेल थोड़ा ज़्यादा ही रखा है और उसमें हम भुट्टे को डाल देंगे। तो ये सूखा हुआ पका हुआ भुट्टा है, तो उसके दाने को हम इसमें डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हाई पर रखेंगे और तेल अच्छी तरीके से धुआंधार गर्म हो जाना चाहिए, तब इसमें हम डालेंगे और इसे कवर करके पकाएंगे। तो थोड़ा सा मैंने इसमें नमक भी डाल दिया है। अब इसे हम ढक्कन से इसे कवर किए रहेंगे। तो इसके ऊपर कवर ज़रूर करके रखें फ्रेंड्स, नहीं तो ये जब लावे फूटने लगेंगे तो तेल के छींटे चेहरे पर पड़ने का डर रहता है और उस छाले भी पड़ सकते हैं, इसलिए सेफ्टी बहुत ज़रूरी है। तो इसके ऊपर हम ढक्कन हमेशा लगा कर ही रखेंगे शुरू से ही, बिना इसमें लावा फूटे ही। तो आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से पहले से ही कवर करके रखा है। तो आपको दिखाने के लिए कि लावा किस तरीके से फूट रहा है, तो मैंने ट्रांसपेरेंट ढक्कन इसके ऊपर लगा दिया है। तो ये देखिए किस तरीके से लावा बन रहा है। तो उसके बाद मैं फिर से ढक्कन रख देती हूँ, इससे ज़्यादा सेफ्टी रहती है। और बीच-बीच में कलछी अंदर रखकर चलाते रहेंगे, जिससे कि कहीं एक तरफ ज़्यादा जले ना, या फिर आप कुकर दोनों तरफ से उठाकर ढक्कन ऊपर रखते हुए इसे चला सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, दो मिनट के अंदर कितना ढेर सारा popcorn बन गया है। अगर ये दाना अच्छी क्वालिटी का होता तो बहुत अच्छे popcorn बनकर तैयार होते, लेकिन ये देखिए मैंने ऐसे ही कितना अच्छा बनाकर तैयार कर लिया है। तो आप तुरंत इसे अपने घर पे बना सकते हैं फ्रेंड्स, चाय के साथ जब भी आपका कुछ खाने का मन हो। और ये इतना टेस्टी लगता है कि आपको मार्केट वाला भी इसके आगे फीका लगेगा। तो ये देखिए, तो सारे लावे को मैं, मैंने इसी तरीके से बना लिया है। और उसके बाद जब लावे फूटने बंद हो जाएंगे तो ढक्कन हटाकर एक से दो मिनट तक फिर से इसे हम चला लेंगे, जिससे इसके अंदर मॉइस्चर ना रहे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आज की आपको यह रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो आप बच्चों के लिए इसे तुरंत बनाकर उन्हें दे सकते हैं और आप अपने लिए भी इस तरीके से बनाकर जब भी आपको हल्की फुल्की भूख हो तो आप इसे बनाकर खा सकते हैं फ्रेंड्स। तो thanks for watching friends. तो आप जानते ही हैं, वीडियो को कर दीजिएगा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching. जय माता दी।